अगर आप भी नाश्ते में पोहा और उपमा खा खा के बोर हो चुके हैं तो सिर्फ ब्रेड और आलू से बनने वाली ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। बड़े हो चाहे बच्चे, सबको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। घर में ही रोज़ यूज़ होने वाले इंग्रेडिएंट से बनने वाली ये रेसिपी आपको भी बहुत ज़्यादा खुश कर देगी, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ईजी टू मेक है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई या पैन ले लेंगे, उसमें एक से डेढ़ चम्मच तेल गरम कर लेंगे, थोड़ा सा जीरा राई डाल देंगे और एक बारीक कटा हुआ प्याज मैंने यहाँ पे डाल दिया है, एक हरी मिर्ची बारीक कटी हुई डाल दी है। इसको हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको हम भून लेंगे। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डाल देंगे, जैसे लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर सब डाल देंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार ये मसाले सारे एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डाला है एक चम्मच पाव भाजी मसाला, आप चाहें तो गरम मसाला या फिर किचन किंग भी डाल सकते हैं। एक आधा नींबू का रस डाल देंगे। आप नींबू की जगह अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। सारे मसालों को अच्छे से भून के गैस को बंद कर देंगे। अब मैंने यहाँ पे पहले से तीन आलू बॉईल करके रखे थे, जो कि मीडियम साइज़ के हैं। आप तीन की जगह चार भी ले सकते हैं। उबले हुए आलू को मैंने यहाँ पे कद्दूकस कर लिया है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। अब इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो ग्रीन वेजिटेबल्स भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, जैसे शिमला मिर्ची है, मटर है, कॉर्न है, वो भी आप इसमें अपनी इच्छा के अनुसार ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही शानदार रेसिपीज़ आप लोगों के लिए लेकर आती रहती हूँ। हमारी स्टफिंग बनके तैयार हो चुकी है, इसको साइड में रख देते हैं। अब मैंने एक कटोरी में दो चम्मच मैदा लिया है, जिसको मैंने आधा कप पानी डाल के अच्छे से एक स्लरी बना के रेडी कर ली है। ये देखिए, इसमें कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए, कोई भी गुठलियाँ इस तरह की नहीं होनी चाहिए। अच्छे से इसको फेंट के हम अलग रख देंगे इसको। अब सारी प्रिपरेशन हो चुकी है, अब बारी है ब्रेड की। तो मैंने यहाँ पे मीडियम साइज़ की नॉर्मल सैंडविच ब्रेड ली है। आप चाहें तो मल्टीग्रेन या आटा ब्रेड भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ब्रेड के मैंने साइड्स कट कर दिए हैं, आपको भी साइड्स ज़रूर से कट करने हैं, नहीं तो आपकी रेसिपी में साइड्स के कारण ना आप जब इसके पॉकेट्स बनाएंगे तो वो फट जाएंगे, इसलिए इसके जो साइड्स हैं वो ज़रूर से कट करें। अब इसको हम अच्छे से बेलन से बेल लेंगे और एकदम पतला कर देंगे। इससे क्या है ना, इसके अंदर तेल नहीं भरेगा। तो इस तरह से हम जितनी भी आपको पॉकेट्स बनाने हैं, एक ब्रेड में से दो पॉकेट्स बनेंगे, तो दो जितनी भी आपको बनाने हैं उतनी ब्रेड को आप बेल कर रख लें। अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो ब्रेड को किसी कपड़े से या पॉलीथीन से कवर करके रखें, नहीं तो आपकी ब्रेड जो है वो एकदम ड्राई हो जाएगी और पॉकेट अच्छे से नहीं बनेगा। अब हमने एक ब्रेड को बीच में से कट कर लिया है। अब इसके जो कॉर्नर है उस पर हमने जो मैदा की स्लरी बना के रखी थी वो इस पर लगा देंगे, ताकि हमारा जब पॉकेट हम बनाएं तो अच्छे से ये स्टिक हो सके और खुले तेल में जाकर ये खुले नहीं। अब जो स्टफिंग हमने बना के रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे। अब इस मेथड को आप ध्यान से देखें कि इसको कवर कैसे करना है। इस तरह से एक साइड से कवर करेंगे और हल्के हल्के हाथों से इसको दबा देंगे और दूसरी साइड से भी कवर करेंगे। एकदम लिफाफे जैसा ये बन जाएगा।
अब इसको हम अंदर कर देंगे, थोड़ा सा आलू जो स्टफिंग हमने बनाई थोड़ी सी अंदर कर देंगे हाथ से और ऊपर से भी इसको हम कवर कर देंगे। अगर आपको ऊपर कहीं छेद दिखता है या ब्रेड कहीं कहीं पे कई कई बार होल्स होते हैं ब्रेड के अंदर एयर बबल के कारण, तो जैसे ये फट गई है थोड़ी सी, तो आप इसके ऊपर मैदे की स्लरी लगा दीजिए। इससे क्या है, तेल में जाके आपके जो पॉकेट्स हैं वो फटेंगे नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और अंदर तेल भी इनके अंदर नहीं भरेगा। मैंने एक आध जो बच्चों के लिए बनाए थे उसके अंदर मैंने एक छोटे जो चीज़ आती है, चीज़ क्यूब आते हैं, उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए थे, उसको बीच में इसके अंदर डाल दिया है, क्योंकि बच्चों को चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो जितने भी पॉकेट्स हमको चाहिए उतने पॉकेट्स हम बना के रेडी कर लेंगे और ऊपर से थोड़ा-थोड़ा मैदे की स्लरी लगाते जाएंगे ताकि जो हमारे पॉकेट्स के अंदर ऑयल बिल्कुल भी ना भरे और अच्छे से ये फ्राई हो सके। दोस्तों, ब्रेड और आलू से बनने वाली ये रेसिपी सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। चाहे आप बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, शाम के टी टाइम स्नैक्स पे बना सकते हैं या किटी पार्टीज़ में आप इसको बना के रेडी कर सकते हैं। बहुत ही ईजी है और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो यहाँ पे मैंने सारे पॉकेट्स बना के रेडी कर लिए हैं। अब मैंने यहाँ पे तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल में मैंने दो तीन चार जितने भी आप तेल है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें डालिए और बिल्कुल मीडियम गैस पे इनको हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक आप इनको फ्राई कीजिए। मेक श्योर कि गैस की फ्लेम को आप मीडियम या लो ही रखें, हाई फ्लेम पर ना रखें, नहीं तो आपके ब्रेड ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से वो जो चीज़ हमने डाला है वो मेल्ट अच्छे से नहीं हो पाएगा, आलू भी अच्छा नहीं लगेगा। तो अच्छे से इसको बिल्कुल धीमी गैस पे आराम से इसको सिकने दें और गोल्डन ब्राउन हल्का हल्का कलर आने तक इसको आप फ्राई कर लें। तो ये देखिए हमारे जो पॉकेट्स हैं बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर में आ चुके हैं। आप इसको ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए, सॉस के साथ सर्व कीजिए, मेयोनीज़ के साथ सर्व कीजिए, जैसे भी आपको लगता है। और ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, बहुत यम्मी लगते हैं। जब से मैंने ये बनाना स्टार्ट किया ना, मेरे बच्चे दो से तीन दिन हफ्ते में स्कूल के टिफ़िन में मैं उनको यही देती हूँ और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है। ये देखिए एकदम चीज़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो दोस्तों, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पे अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।